शनि देवा को प्रणाम, शनि राजा को प्रणाम।
शनि साधिका डॉक्टर विभाश्री दीदी जी का संक्षिप्त परिचय। श्री शनीश्वर तीर्थ क्षेत्र, शनि आश्रम, चिकल थाना, छत्रपति संभाजी नगर, महाराष्ट्र की आप संस्थापिका हैं। आपके इस शनि आश्रम में ही 24, 25, 26 जून 2023 को एक भव्य पंचतत्व महोत्सव, पंच महाभूत लोकोत्सव का आयोजन हुआ था। पंचतत्वों की सुरक्षा और संतुलन के माध्यम से जीवन रक्षा के लिए इन पंचतत्व महोत्सव में राष्ट्रीय संत सम्मेलन का आयोजन हुआ। इस आयोजन के प्रथम दिन का दीप प्रज्वलन अनेक महामंडलेश्वरों, पीठाधीश्वरों ने मिलकर किया। संपूर्ण कार्यक्रम का आयोजन और संचालन प्रसिद्ध एस्ट्रोलॉजर साधिका डॉक्टर विभाश्री दीदी जी ने ही किया, जिनके व्यक्तिगत निमंत्रण पर भारत के अनेक राज्यों से सौ से भी अधिक संत महात्मा, सदगुरु, आध्यात्म शिरोमणि श्री शनि आश्रम छत्रपति संभाजी नगर महाराष्ट्र की पावन भूमि के संत सम्मेलन में पधारे थे और पूरे महाराष्ट्र क्षेत्र से भी लगभग 500 संत महात्माओं, प्रवक्ताओं, विद्वानों ने भी इस आयोजन में भागीदारी निभाई और प्रमुख वक्ताओं ने अपने अपने उद्बोधन से लोगों को मंत्रमुग्ध भी किया, जिसमें कोल्हापुर महाराष्ट्र के कनेरी मठ के पीठाधीश्वर स्वामी अदृश्य काट सिद्धेश्वर स्वामी जी, अखिल भारतीय गोसेवा संघ रायपुर छत्तीसगढ़ के प्रमुख दूधाधिकारी मठ के मठाधीश महामंडलेश्वर श्री राजेश्री महंत श्री राम सुंदर दास जी महाराज प्रमुख थे। साथ ही बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता श्री सुधांशु त्रिवेदी और नारी रत्न राजेश्वरी मोदी उर्फ राज दीदी नारायण रैकी सत्संग परिवार मुंबई ने अपनी ओजस्वी मोटिवेशनल वाणी से सभी को मंत्रमुग्ध किया। तीन दिनों में तीस से अधिक वक्ताओं को सुनने का सौभाग्य मिला। शनि साधिका डॉक्टर विभाश्री दीदी जी के द्वारा संचालित इस राष्ट्रीय संत सम्मेलन की ज्ञानवर्धक झलकियां शनि साधिका दीदी जी के ही ज्ञानवर्धक कार्यक्रम सुभारती टीवी के सुभारती संवाद साधिका डॉक्टर विभाश्री दीदी जी के साथ कार्यक्रम का महत्वपूर्ण हिस्सा भी बनी। इस पूरे त्रिदिवसीय संत सम्मेलन में साधिका डॉक्टर विभाश्री दीदी जी की सुपुत्री अभिनेत्री विभूति शर्मा जी ने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया और सभी संत महात्माओं अतिथियों की स्वागत व्यवस्था को संभाला।
पूरे हिंदुस्तान में टीवी देखने वालों को मैं ये बताना चाहती हूँ कि आपके अंदर में छुपे जो बहुत अच्छे गुण हैं, जो बहुत बड़ी शक्तियाँ हैं, उनको उजागर कीजिए, क्योंकि मनुष्य आपके अपने भाग्य का निर्माता स्वयं आप है। भगवान जब तक आपकी मदद नहीं करेगा जब तक आप खुद अपनी मदद नहीं करोगे। जो बोएगा फल उसी को मिलेगा।
तो संत ज्ञानेश्वर जी का इस दुनिया में आगमन और उनकी पीड़ा का आगमन दोनों का एक साथ हुआ। महाराष्ट्र के व्यक्ति तो बहुत सारी उनसे जुड़ी कथा प्रसंग जानते हैं, पर जो नहीं जानते हैं उनके लिए मुझे संक्षिप्त में बताना है। और शनि पीड़ा कहाँ कहाँ है उससे शायद आप गुजरे नहीं होंगे, इसलिए आपको अपनी पीड़ा ज़्यादा नजर आती है। नानक दुखिया सब संसार। तो विट्ठल पंत कुलकर्णी एक बहुत श्रेष्ठ संत, महात्मा, ज्ञानी, सन्यासी का नाम है। विट्ठल पंत कुलकर्णी के मन में पहले तो बहुत आशा थी कि उनके यहाँ कोई औलाद हो, कोई संतान हो, पर शादी के बहुत साल बाद उनको कोई संतान नहीं हुई। पत्नी का नाम था रुक्मणी बाई। जब शादी के बहुत साल बाद संतान नहीं हुई तो पति पत्नी ने दोनों ने विचार विमर्श किया कि मेरे मन में बहुत दिनों से भाव है कि मैं संतों की सेवा करूं, काशी चला जाऊं, मैं वैराग्य धारण करूं, मैं सन्यासी बनूं, पर ये संतान के मोह ने मुझे इतने साल तक रोक रखा। उन्होंने पत्नी से आग्रह किया कि मैं चाहता हूं कि मैं एक तपस्वी बनूं, एक साधक बनूं, पर ये गृहस्थी मुझे रोक रही है। पत्नी का मन का भाव बड़ा ही विचलित होता, कभी तो लगता कि मैं इनको स्वीकृति दे दूं और कभी लगता कि इनके संन्यास लेने के बाद में जो एक चाह है मेरे अंदर में संतान को पाने की, वो भी चली जाएगी, क्योंकि उनको प्रबल इच्छा थी कि मुझे संतान होना चाहिए। जब विट्ठल पंत कुलकर्णी जी ने देखा कि मुश्किल है पत्नी को दिल से तैयार करना कि वो मुझे संन्यास दीक्षा लेने दे या मुझे वैराग लेने दे या मुझे साधक बनने के लिए इस भूमि को छोड़कर जाने दे, तो उन्होंने एक दिन ये फैसला किया कि मुझे तो जाना ही है और किसी को बोलने से रुकना नहीं है। और उन्होंने हट करके कि नहीं, मुझे अभी गृहस्थी जीवन नहीं चाहिए, मुझे तो सन्यासी बनना है, और वो काशी चले गए। जिस स्थान पर आज मैं रहती हूँ उसे औरंगाबाद जिला कहते हैं। औरंगाबाद जिले के अंदर में उसके नज़दीक में एक पैठण तालुका है, संत एकनाथ की नगरी कहते हैं उसे, त्रिवेणी का स्थान है। उस पैठन के अंदर में वो विट्ठल पंत कुलकर्णी रहा करते थे।
जब उन्होंने काशी में जाकर संतों की सेवा करना चालू की तो उन्होंने अपने गुरु से, गुरु का नाम था स्वामी रामानंद महाराज, स्वामी रामानंद जी से हट करके एक बार संन्यास दीक्षा ले ली। बड़ी अच्छी श्रद्धा सेवा से, समर्पण भाव से प्रसन्न होकर स्वामी रामानंद जी ने उन्हें अपना प्रमुख शिष्य बनाया और उनको दीक्षा दे दी। एक बार हुआ ये कि स्वामी रामानंद जी जैसे जगह जगह सत्संग करते थे, सेवा काम करते थे, वैसे ही एक बार वो काशी से औरंगाबाद जिले में, वो काशी से पैठन में उस जगह तक गए, उस पवित्र भूमि में, उस प्यारी पवित्र त्रिवेणी नदी के पास में पहुंचे, जहां पर संयोग से विठल पंत कुलकर्णी की पत्नी रुक्मणी बाई पूजा करने गई थी। लोगों ने कहा कि बहुत पहुंचे महात्मा आए हुए हैं, काशी में वास करते हैं, तुम्हें मालूम है कि तुम्हारे पति भी काशी में ही कहीं गए हैं, महात्मा को कहीं तुम्हारे पति के बारे में पता होगा, महात्मा से तुम्हारे पति के बारे में पूछो कि वो कहाँ रहते हैं, आएंगे कि नहीं आएंगे, वो घर छोड़ के गए हैं, दोबारा मैं उनको दर्शन करूंगी नहीं करूंगी, तुम्हारे पति के बारे में वो सब बताएंगे। इसने अभी तक ये स्वीकार नहीं किया था कि मेरे पति संन्यास ले सकते हैं, इसने अभी तक स्वीकार नहीं किया था कि मेरे पति कभी वापस नहीं आएंगे, इसके मन में अभी भी था कि मेरे पति आएंगे ही आएंगे। तो जब स्वामी रामानंद जी वहां पर गए और उन्होंने देखा कि नदी किनारे से जैसे ही वो पूजन करके जाते हैं तो दो महिलाएं आती हैं, उसमें एक महिला रुक्मणी बाई है, उसने चरण पकड़े, चरण वंदना की, आशीर्वाद मांगा और भगवान के रूप में महाराज जी को स्वीकार करके स्वामी रामानंद जी से कहा कि मुझे संतान का सुख नहीं है, स्वामी जी मुझे आशीर्वाद दीजिए कि मैं पुत्रवती हूँ। अब यहाँ याद करो वो कहानी जो हमने कभी बचपने में पढ़ी थी, सुनी थी, बहुत पुरानी कथा सती सावित्री की। जब सती सावित्री यमराज को रोकती है और यमराज से कहती है तुम मेरे पति के प्राण नहीं ले जा सकते, तुम मेरे पति के प्राण नहीं ले जा सकते, तो यमराज कहता है कि ये सत्यवान की जिंदगी खत्म हो गई है, मुझे इसके प्राण ले जाने दो, मैं तुम्हें इनको वापस नहीं कर सकता। तो सावित्री पीछे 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 जाती है और वो यमराज से कहती है कि मैं तुम्हारा पीछा जब तक करूंगी जब तक तुम मेरे पति सत्यवान के प्राण नहीं लौटा देते। और वह कहते हैं यमराज कि इनके दिन खत्म हो गए, इनकी जिंदगी खत्म हो गई है, मैं इनके प्राण तुम्हें वापस दे नहीं सकता, तुम जो वरदान चाहो मांग लो, मैं तुम्हें वरदान दे सकता हूं, पर तुम्हारे पति को वापस जीवित नहीं कर सकता।
तो वापसी की शर्त रखते हैं कि मैं तुम्हें वरदान दे सकता हूं, तुम मुझे वरदान मांगो। तुम्हारी सती होने की जो ताकत है, तुम्हारी जो पति के प्रति निष्ठा है, जो तुम्हारी सच्ची सेवा है, उसने मेरा हृदय परिवर्तन कर दिया है कि तुम अपने पति के साथ भी जाने को तैयार हो, यहाँ दुनिया में रहने को तैयार नहीं हो, इसलिए मैं तुम्हें वरदान दे सकता हूँ। तो आप सब जानते हैं, मैं रिमाइंड कराना चाहती हूँ कि सावित्री ने यह कहा, मुझे पुत्रवती होने का वरदान दे दीजिए। जब सावित्री जानती है कि मेरे पति को ये लेके जा रहे हैं, मुझे पुत्रवती होने का वरदान कौन देगा, और यमराज ने भाव देखा ना कुछ, उसकी श्रद्धा देखी और तथास्तु कह दिया। फिर पीछा करती है, पीछे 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 पीछे, इधर आगे यमराज पीछे सावित्री, आगे यमराज पीछे सावित्री। अरे भाई अब तो पीछा छोड़ दे, तूने जो मांगा था मैंने दे दिया, अब क्यों मेरा पीछा कर रही है? तब सावित्री कहती है, मेरे पति सत्यवान के प्राण आप लेके जा रहे हैं, बिना पति के मैं पुत्रवती कैसे होंगी? जब आप मेरे पति के प्राण लौटाएंगे तभी तो मैं पुत्रवती होंगी। अब फंस गए यमराज अपने ही दिए वचन में और अपने ही दिए वरदान में कि अब तो मुझे इसके पति के प्राण वापस करने पड़ेंगे, नहीं तो मेरा वरदान गलत हो जाएगा। ठीक वही किस्सा आज विट्ठल पंत की पत्नी रुक्मणी बाई के साथ हो रहा है। रुक्मणी बाई ने उनसे कहा कि महाराज जी मुझे एक आशीर्वाद चाहिए, मेरी झोली भर दीजिए, मुझे पुत्र होने का आशीर्वाद दीजिए, एक आशा है कि एक पुत्र हो मेरे यहाँ पर, मुझे संतान नहीं है, मैं संतानवती होना चाहती हूँ, मुझे संतान सुख चाहिए। और उन्होंने तथास्तु कह दिया। जब उन्होंने तथास्तु कह दिया तो रुक्मणी ने हाथ जोड़कर विनती करते हुए बड़े श्रद्धावान होकर कहा, महाराज जी मुझे कहते हुए थोड़ा सा संकोच लग रहा है, आपने कहा है कि मैं पुत्रवती हो जाऊंगी, पर महाराज जी मेरे पति मेरे साथ नहीं रहते, मुझे नहीं मालूम वो कहाँ हैं। मेरे पति इतने दिनों से मेरे साथ नहीं है, उन्होंने घर का त्याग कर दिया है, उनके मन में संन्यास लेने की इच्छा थी और वो चले गए घर छोड़ के, कई सालों से तो मैंने उनके दर्शन भी नहीं किए, फिर मैं पुत्रवती कैसे हो जाऊंगी? वो त्रिकालदर्शी थे, वो बहुत ज्ञानी और साधक पुरुष थे। उन्होंने कहा तुम्हारे पति का नाम बताओ। पता चला विट्ठल पंत कुलकर्णी इनके पति का नाम है। बोले कहाँ गए हैं? बोले काशी गए हैं, ऐसा कहकर गए हैं। तो उन्होंने कहा कि विट्ठल पंत कुलकर्णी इतने दिन पहले गए, वो ऐसे दिखते हैं, इस तरीके के हैं, इतनी उम्र के दिखते हैं। रुक्मणी बाई ने कहा हाँ महाराज जी, तो इन्होंने ध्यान लगाया तो पता चला कि इनके आश्रम में जो सेवा करने वाला जो संत है वही विट्ठल पंत कुलकर्णी उनके साथ रहता है, जिसकी पत्नी आज पुत्रवती होने का, संतान प्राप्ति का वरदान मांग रही है, और इन्होंने तथास्तु कह भी दिया। तो इन्होंने कहा मैंने यदि वचन दिया है, मैंने यदि वरदान दिया है तो मेरा वरदान तो खाली जाएगा नहीं। भरोसा रखो, तुम्हारे घर में संतान जरूर होगी। उसके बाद जब काशी लौटते हैं महाराज जी, तो काशी लौटने के बाद में विट्ठल पंत कुलकर्णी को बुलाते हैं और कहते हैं, हमारी धर्म संस्कृति कहती है कि हम पत्नी की मर्जी के बिना संन्यास नहीं ले सकते। तुमने अभी तक मुझे बताया क्यों नहीं कि तुमने संन्यास हट करके लिया और पत्नी की मर्जी नहीं थी? उनके पास कोई जवाब नहीं था। उन्होंने उनको आदेश दिया कि मैं तुम्हारी पत्नी को मिल चुका हूं और तुम्हारी पत्नी को संतान प्राप्ति का वरदान दे चुका हूं, इसलिए मेरा अब ये आदेश है कि आप ये संन्यास का अब पूरा का पूरा धर्म छोड़कर गृहस्थ जीवन जिएंगे। देखो यहाँ से टर्निंग पॉइंट, यहाँ से किस तरीके से एक सन्यासी गृहस्थी बनता है और एक गृहस्थ जीवन सन्यास धारण कर लेता है। कहा है कि तुमको वापस जाना पड़ेगा, फिर से जाइए, अपना गृहस्थ जीवन निभाइए और संतान सुख की प्राप्ति होगी। ऐसा तुम्हारा भाग्य कहता है कि तुमको संतान संतान होने के सुख हैं। और उन्होंने कहा एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन संतान के सुख तुमको हैं, इसलिए तुमको गृहस्थ जीवन में प्रवेश करना पड़ेगा। वह भावुक होने लगे। गुरुदेव से कहा, गुरुदेव ऐसा आदेश ना करें। अब लोग जानने लगे हैं कि मैंने संन्यास ले लिया है, अब लोग जानने लगे हैं मैं साधक बन गया हूँ, अब लोग जानने लगे हैं कि मेरी वापसी गृहस्थ जीवन में नहीं हो सकती। यदि मैं फिर से गृहस्थी जीवन में प्रवेश करता हूँ तो ये बड़ी बदनामी का विषय होगा। लोग ताने मारेंगे, उलाहना कसेंगे, लोग मुझे चरित्रहीन बोलेंगे, पता नहीं क्या क्या कहेंगे, पता नहीं मुझे किस किस दौर से गुजरना पड़ेगा। मैंने तो जिंदगी में ये कल्पना भी नहीं की, पर अब लोगों के सामने मैं कैसे खड़ा हो पाऊंगा? मेरे लिए तो बहुत बड़ी लज्जाजनक और बहुत बड़ी अपमानजनक बात होगी। सब बोलेंगे ये सन्यासी, ये सन्यासी, देखो कैसा बैरागी, नकली सन्यासी, नकली बैरागी, ये फिर गृहस्थी भोग रहा है। नहीं नहीं, इतने लंबे समय तक तो मैंने अपने आप में तप करके अपने आप को तपाया है, गुरुदेव मुझे ये मत बोलिए। अब गुरुदेव तो वचन दे चुके हैं उसकी पत्नी को। अब गुरुदेव भी कहने लगे कि मैं तुम्हारी अब एक भी सेवा स्वीकार नहीं करूंगा, तुम्हें मेरे आदेश का पालन करना पड़ेगा। यदि तुम मुझे गुरु मानते हो तो अभी के अभी यहाँ से जाओ और अपना गृहस्थ जीवन अपनाओ।
गुरु की आज्ञा सर माथे पर। अब वहां से वो वापस आ गए। अब एक सन्यासी फिर से गृहस्थ जीवन में प्रवेश करता है। जब सन्यासी गृहस्थ जीवन में प्रवेश करता है तो उस समय का वातावरण आज के जैसा जागरूक नहीं था। आज तो बहुत कुछ परिवर्तन हो चुका है। तो जब सन्यासी गृहस्थ जीवन में प्रवेश करता है तो वो इतने इतने ज़्यादा अपमान को सहन करते हैं। हर समाज के व्यक्ति जितने भी थे उन पर उंगली उठाते हैं, वो देखो नकली सन्यासी, वो देखो ढोंगी सन्यासी, वो देखो चला था सन्यासी बनने के लिए, देखो फिर से आ गया, फिर से बीबी के मोह में फंस गया, फिर से उसको पत्नी ने बुला लिया, फिर से ना जाने क्या क्या। वो बाहर निकले तो ताने सुने, वो गांव में रहे तो ताने सुने, बस अपमान के ही घूंट पिए। और जब उनको पहला पुत्र हुआ जिसका नाम था निवृत्ति, बाद में वो नवनाथ पंथ के प्रमुख निवृत्तिनाथ बने। तो जब उनका पहला पुत्र हुआ निवृत्ति, तो इतने लोगों ने ताने कसे, सन्यासी का बेटा, सन्यासी का बेटा, सन्यासी का बेटा, बच्चा जाए तो अपमान सहे, कहीं और जाए तो अपमान सहे। और ऐसे अपमान का घूंट इतना ज़्यादा हो गया कि उनको ब्राह्मण समाज से निष्कासित कर दिया गया। ये कलंक माना गया कि कोई सन्यासी यदि पुनः गृहस्थ जीवन में प्रवेश करता है और वो ब्राह्मण समाज का है तो उसे पूजनीय होने का अधिकार नहीं है, उसको ब्राह्मण समाज में रहने का अधिकार नहीं है। सारे ब्राह्मणों ने मिलके उनको जाति से बहिष्कृत कर दिया। कुछ उस समय कट्टरपंथी थे, कुछ उस समय ऐसे व्यक्ति थे जिनकी साख चलती थी, जिनको लोग सलाम करते थे और जो उनका कहना मानते थे और जिनको लगता था कि यदि हम इनको दंडित नहीं करेंगे तो फिर हमारा मान सम्मान ही क्या। तो उन्होंने इतनी कट्टरपंथी अपनाई कि इनको कोई भी व्यक्ति दान दक्षिणा नहीं देगा, नौकरी व्यापार नहीं देगा, काम नहीं देगा, इनको कोई मदद नहीं करेगा, जो इनकी मदद करेगा, जो इनको काम देगा, वो इस गांव में नहीं रहेगा। स्थिति बहुत नाजुक मोड़ पर थी। उसी समय संत ज्ञानेश्वर का जन्म हुआ। नाम रखा गया ज्ञानदेव। अब जैसे ही ये जन्म लेते हैं, लोगों ने सबसे पहले इनके ऊपर में लांछन लगाना चालू किया, सन्यासी का बेटा आ गया। लोग जब निवृत्तिनाथ और ज्ञानदेव जब भिक्षा मांगने जाते, जब आसपास कहीं जाते तो लोग घर के दरवाजे लगा लेते। ये कहीं पानी लेने के लिए जाते या इनकी माँ पानी लेने जाती, जल भरने नदी तालाब में जाती, तो लोग इनके घड़े फोड़ देते। बहुत तिरस्कार सहा। सन्यासी से ग्रस्त जीवन बनना अभिशाप हो गया। फिर जन्म हुआ मुक्ता का, जिनका नाम पड़ा मुक्ताबाई, और बहुत बड़ी संत बनी वो।
अब ये तीन बच्चे हुए। अब तीनों बच्चों के लिए वो तरसते रहे कि कोई इनको जाति से बहिष्कृत ना करे, पर माता पिता को जाति से बहिष्कृत कर दिया, समाज से बहिष्कृत कर दिया, तो फिर उन लोगों की कौन सुने। वो बार बार कहते रहे मेरे बच्चों को शामिल कर लो, मेरे बच्चे ज्ञानी हैं, मेरे बच्चे धर्म के मार्ग पर चलने वाले हैं, मेरे बच्चे बहुत आध्यात्मिक हैं, बहुत गुणी हैं, पर कौन सुने। हमेशा एक ही बात, जिसके माता पिता ऐसे, वो बच्चे हमारे यहाँ क्यों रहें, वो बच्चे हम, उन बच्चों को हम क्यों मदद करें। तो ये तीनों बहन भाई तिरस्कृत होने लगे और तीनों ने बहुत बहुत अपमान के घूंट पिए, जन्म से लेकर पूरे पंद्रह साल तक की उम्र तक। जिंदगी ने ठुकराया, गरीबी ने बहुत तकलीफ दी, अपमान के घूंट पिए, समाज ने बहुत लांछन दिए। जो कसूर उनका नहीं था उस कसूर का भी उन्होंने दंड भोगा। अब वो सन्यासी के बच्चे, उसमें उनका क्या कसूर है, पर उस कसूर का भी उन्होंने दंड भोगा। और बाद में एक प्रेरणा हुई कि दुनिया कुछ भी कहे, श्री कृष्ण के परम भक्त थे। उन्होंने कहा मुझे दुनिया में कुछ ऐसा काम करना है जो मैं ये सिद्ध करूं कि मेरा जन्म लेने का मकसद क्या था। और उन्होंने सबसे पहले श्रीमद् भागवत गीता को पहली बार मराठी भाषा में ज्ञानेश्वरी के नाम से तैयार किया। ये पहला चरण था कि किसी ने मातृभाषा में, किसी ने लोकल भाषा में, मराठी भाषा में, किसी ने संस्कृत के उस बहुत बड़े साहित्य को सरल बना के लिखा था, जो असंभव काम था। जिस समय लोग पूरी तरह संस्कृत बोलना, पढ़ना और उसका अर्थ समझना ही पूरी तरह नहीं जानते थे, उस समय उन्होंने पंद्रह साल की उम्र से वो लिखना चालू किया और बाद में फिर तीन चार साल होते होते उन्होंने वो साहित्य कंप्लीट किया। इक्कीस साल की उम्र के पहले पहले तो उन्होंने चार बड़े बड़े साहित्य लिख डाले और वो लोकप्रिय हो गए, जनप्रिय हो गए। फिर लोग उनके भक्त बन गए, उनको शुद्धता का प्रमाण पत्र दिया गया। उतने बड़े संत को भी शुद्धता का प्रमाण पत्र देने के बाद में समाज में लिया गया। बताओ, जिसकी कोई गलती ही नहीं थी, बोले आप अशुद्ध हैं। उस समय का प्रचलन देखिए, ये रूढ़िवादी परंपराएं और अंधविश्वास देखिए। ये मैं जो प्रसंग आपको बता रही हूँ, पहली शनि पीड़ा कहाँ से लगती है? जब व्यक्ति माँ के गर्भ से आता है।
अपने प्रारब्ध के भोग लेकर आता है। हम कहते हैं माँ के गर्भ से शनि लाए हैं, हम कहते हैं माँ के गर्भ से साढ़े साती लाए हैं, आपका विष योग का जन्म है। हम कहते हैं कि आपने शनि की दशा में जन्म लिया है, शनि के नक्षत्र में जन्म लिया है। फिर बचपना आदमी का तकलीफ में हो जाता है। फिर बचपने में आदमी को बहुत संघर्ष, और उस बच्चे ने जन्म लिया है उसके माता पिता को उससे ज़्यादा संघर्ष, क्योंकि बच्चे ने किस माता पिता को चुना है और कौन से माता पिता उसकी परवरिश कर रहे हैं, उसका संघर्ष देखिए। तो यही हुआ ज्ञानदेव के साथ में, यही हुआ निवृत्तिनाथ के साथ में, और यही हुआ मुक्ताबाई के साथ में कि माता पिता का संघर्ष अब बच्चों को, और बच्चे जिस घर में जन्म ले रहे हैं वो अपने प्रारब्ध के साथ क्या लेकर आए हैं। अब इस जन्म की जो पुण्य पूंजी है वो तो बड़ा होने पर पता चलेगी ना आपको। इस जन्म में जो भक्ति की है, जो दान किया है, जो धर्म किया है, जो अच्छा जीवन जिया है, जो करुणा से, दया से, ममता से, परमार्थ से आपने दुनिया को देखा है, मदद की है, अब तो इस जन्म में जब बड़े होंगे तब मिलेगा ना। बीज दबाने पे तुरंत फल कैसे मिलेगा? बीज दबाने के बाद में उसे अवसर तो आने दो कि उसको अंकुर होगा, पौधा लगेगा, फूल लगेंगे, तब फल आएंगे। पर पिछले जन्म में तो आप जो पैदा होने के पहले जो आप बट, बट वृक्ष बनाकर आए हैं उसका तो फल भोगेंगे ना। तो ऐसी स्थिति में दूसरी शनि पीड़ा जब चालू होती है जब बहुत छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, वो बहुत छोटे-छोटे बच्चे होते हैं जिनको यह समझ नहीं होती कि कमाया कैसे जाता है, घर चलाया कैसे जाता है। उस बचपने की उम्र में जब उनके माता-पिता ने, विट्ठल पंत कुलकर्णी ने बहुत अपमान देखा कि हमारे कारण हमारे बच्चों का तिरस्कार, हमारे कारण हमारे बच्चे लोग समाज से बाहर हैं, इनको लोग अछूत कहते हैं, इतने बड़े ब्राह्मण कुल में जन्म लेने वाले बच्चे हमारे कारण अपमानित हो रहे हैं, हमारे, हमने कोई गलती नहीं की उसके बावजूद भी हमारे बच्चे उसकी सजा पा रहे हैं। हम नहीं रहेंगे इस दुनिया में तो हो सकता है हमारे बच्चे उस अपमान के घूंट से बाहर हो जाएंगे। और उनकी ऐसी सोच हो गई कि पति पत्नी दोनों ने नदी में डूबकर आत्महत्या कर ली। दोनों ने नदी में डूबकर आत्महत्या कर ली कि हम नहीं रहेंगे तो हमारे बच्चों को शुद्धिकरण का प्रमाण पत्र मिलेगा, हम नहीं रहेंगे तो हमारे बच्चों को समाज अपना लेगा। अब ये कल्पना करो, जो बच्चे खुद अपने पैरों पर खड़े होने लायक नहीं हुए, जो जिनका बचपना है, वो बचपने में यदि माता बिछुड़ जाए और बचपने में पिता बिछुड़ जाए, क्या इससे बड़ी शनि पीड़ा भोग सकते हैं आदमी?
इतनी बड़ी शनि पीड़ा कि माँ का साया भी गया, पिता का साया भी गया, और उसके बाद समाज तो ठुकरा ही रहा है, लोग तो अछूत कह ही रहे हैं, कोई मददगार करने वाला, मदद देने वाला व्यक्ति ही नहीं है। अब भीख मांगने से अलावा कोई साथ नहीं रह गया। सिर्फ भीख मांगना ही, भरण पोषण करना ही, सिर्फ इतना ही ज्ञान है कि हमें संगीत करना है, गाना है, अच्छे वचन बोलना है, घर घर में जाना है, कुछ मिल जाए तो घर में आके कम से कम भोजन व्यवस्था करनी है। पर वो भी तो मुश्किल है। जाते हैं लोग दरवाज़ा बंद करते हैं, जाते हैं तो लोग कहते हैं हमारे घर के दरवाजे पर आगे घर में पानी डाल के लोग घर धोते हैं। एक ब्राह्मण की संतान के साथ जब समाज ऐसा कर सकता है, उस समाज को क्या आप अच्छा बोल सकते हैं? उस समाज में हम रहते हैं, उस समाज में हम जीते हैं। उतने समय से लेकर आज के समय तक के कितना परिवर्तन हुआ होगा और कितना परिवर्तन उनकी ज्ञानेश्वरी पढ़कर लोगों के अंदर आया होगा और कितने अंधेरे घरों में दिया जला होगा ज्ञान का, आप कल्पना करो। तब जाके आज समाज ने उसको समझा है, तब जाके लोग उनको भगवान मानकर पूज रहे हैं। वहां से नई यात्रा होती है शुरू, और नई यात्रा से फिर धीरे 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 संत ज्ञानेश्वर बन जाते हैं वो, और लोग समझने लगते हैं उनके चमत्कारों से। चमत्कार तो मैं यहाँ बताना ही नहीं चाहती, चमत्कार तो भरे पड़े हैं। जब वो लोगों के आगे चमत्कार प्रदर्शन करने लगे तो चमत्कार को नमस्कार है। फिर जो विरोधी थे उनसे क्षमा मांगने लगे, उनके दो चार चमत्कार उन्होंने देखे तो विरोधी आके उनसे क्षमा मांगने लगे। वो कहने लगे इतना बड़ा साधक कि असंभव को संभव करके दिखा दे, इसलिए लोग उन्हें माफ करने लगे। और फिर गुरूर करने लगे कि अब तो हम इन्हें अपने में मिलाएंगे तो हमारा नाम ऊंचा हो जाएगा, हम आगे बढ़ जाएंगे। इस तरीके से लोगों ने उनको अपने में मिला लिया। तो जिस व्यक्ति ने अति गरीबी भोगी है वो पहली शनि पीड़ा, जिससे माँ का साया उठ गया दूसरी शनि पीड़ा, पिता का साया उठ गया तीसरी शनि पीड़ा, जिसके जन्म लेते ही माता पिता कलंकित हो रहे हैं और बच्चा भी कलंकित हो रहा है, उससे बड़ी शनि पीड़ा क्या हो सकती है। और जो भीख मांगकर गुजारा बसर कर रहा है उससे शनि पीड़ा क्या हो सकती है। पर फिर मैं आपसे कहती हूँ, दिलाता नहीं कोई शनि जैसा, लेने वाला आदमी चाहिए। विकट परिस्थिति में भी उन्होंने अपने आप को तराशना बंद नहीं किया। उन्होंने भक्ति में कहीं भी थोड़ा सा भी कमी नहीं लाई। उनको पूरा भरोसा था, मैं कृष्ण भक्त हूँ, आज नहीं तो कल श्री कृष्ण ही मेरा हाथ थामेंगे और श्री कृष्ण ही मेरी नैया पार करेंगे, क्योंकि श्री कृष्ण के जैसा जन्म उनका भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को ही हुआ था।
उन्होंने कहा कि नहीं, मेरे अंतर मन में श्री कृष्ण विराजमान है, तो मुझे जिस काम के लिए परमात्मा ने यहाँ भेजा है मुझे वो काम करके जाना है। और ये विश्वास उनका बहुत प्रबल था, इसलिए उन्होंने सारी दुनिया की बहुत सारी अपमानित बातें सुनी, पर उसको पॉजिटिव लिया कि यही मुझे तराश करेंगी, इसी से मैं आगे बढ़ूंगा और इसी से मुझे दुनिया को चेंज करना है और बदल कर दिखाना है। ये इतने सारी बातें जो हैं वो सब मेरे लिए प्रशिक्षण है, सिखाने का एक माध्यम है कि मैं अपने आप को अंदर से मजबूत करूं। और उन्होंने पॉजिटिव सोचा उसे और अपनी लड़ाई में अपने आप को सक्षम बनाया, सुपात्र बनाया। मेडिटेशन कैसे करते हैं, ध्यान में कैसे उतरते हैं, ध्यान से ज्ञान कैसे पैदा होता है, किस तरीके से आदमी बिना पढ़े लिखे भी विद्वान बन सकता है, कैसे उसे अंतर्मन से सारी शिक्षाएं आती हैं, ये सब उन्होंने ध्यान की प्रक्रिया से सीखा और दुनिया को सिखाया। 21 साल की उम्र होते होते आपके पूना के पास आलंदी में, शिवेश्वर मंदिर के पास में 21 साल की उम्र में उन्होंने समाधि ले ली। 21 साल की उम्र कितनी होती है आप कल्पना करो। उन्होंने कहा मेरा काम पूरा हो गया। जिस समय लोग भगवान बनकर उनकी पूजा करने लगे, जिस समय उनके अनन्य भक्त हो गए, जिस समय विरोधियों ने रास्ता छोड़ दिया, जिस समय शत्रुओं ने शत्रुता बनानी छोड़ दी, जिस समय वो दूध से घी बन गए और लोगों ने स्वीकार कर लिया अब इन्हें दोबारा दूध नहीं बनाया जा सकता, उस समय उन्होंने इस पंच तत्व से निर्मित शरीर का त्याग कर दिया। और उसके बाद उनके जाने के बाद जो टीम तैयार हुई, जाने के बाद जो उनको जानने मानने वाले तैयार हुए, उन्होंने आज उनको शिखर पर पहुंचा दिया कि उनका अधूरा काम जो छोड़कर गए थे आज उन्होंने पूरा किया। ये है सच्ची शनि समय की, शनि दशा की कहानी कि व्यक्ति के जीवन में ऐसा समय जब आता है तो उसे कैसे प्रूव करना है, कैसे जीवन जीना है, कैसे सुपात्र बनना है।
शनि देवा को प्रणाम, शनि राजा को प्रणाम।